हलो बच्चों तो हम लोग री नीट के लिए FST 5 के डिसकुशन करने आएं और हम कोई भी डिसकुशन करते हैं या कोई भी क्लास होती तो आपको पता है सिंग सर के एक मुहिम के साथ करते हैं कि अब पढ़ने का अधिकार सबको डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको इसके त असानी से आंसर मिल जागा बढ़िया है आपके पास question question को देखिए क्या कह रहा है question में लिखा हुआ है select the correct match select the correct match with respect to cockroach cockroach के respect में बात करनी तो लिखा हुआ nervous system से related allergy muscles को बोला गया है हाला कि allergy muscles जो होती है वो nervous system से related नहीं है heart से related हैं और heart को connect करने वाली 13 muscle को हम कहते है allergy muscle और यह allergy muscle लगबग 12 pair होती है लेकिन कुछ book में यह 13 pair भी दिये होते हैं ठीक है आगे लिखा हुआ है compound eye में omitidia होते हैं बिलकुल each eye में 2000 omitidia पाए जाते हैं 2000 omitidia पाए जाते हैं पर कंपाउंड और अगर मैं आप से कहूं कि बई यहां पर cockroach में विजन कैसा है तो इस विजन को हम कहते हैं ważne exerc immense में ऐसा देखा gland से related fat body है नहीं fat body digestive gland से related नहीं है हलां कि यह fat body आपके पास kidney के मतलब जो ना kidney के ऊपर पाई जाती है है नो testis के ऊपर हम कह सकते kidney ऊपर testis भी है hypo pharynx आपके पास grinding के लिए help करती है नहीं grinding region जो है वो आपके पास grinding करने के लिए mandible जिम्मेदार है कौन जिम्मेदार है mandible ठीक है और आपके पास hypo pharynx को किस से related बोलते हैं तो यह टंग से related हम बात करते हैं इससे also known as tongue कहते हैं ठीक है तो आपके पास सही जवाब तो second हो गया 101 का second आगे देखिए लिखा हुआ है session में in close circulatory system the blood is circulated through a series of vessels of varying diameter arteries veins और capillaries बिलकुल बात सही है close circulatory system में organs तक blood vessels के जरिए blood को पहुचाया जाता है जो की vary करता है मतलब आपको arteries में बटा होगा veins में बटा होगा और capillaries में में इक बात याद रखना कि open circulatory system और close circulatory system में basic अंतर होता है capillaries का capillaries आपको close circulatory system में देखने को मिलेंगी लेकिन कभी भी आपको open system में capillaries देखने को नहीं मिल सकते हैं लेकिन large vessels जरूर देखने को मिल जाते है in the open circulatory system तो reason में लिखा हुआ है because close type circulatory system is present in आर्थ्रोपोडा और ये बात गलत है आर्थ्रोपोडा में close circulatory system नहीं होता इसमें तो open होता है तो assertion सही reason गलत है answer आपके पास second आ जाएगा answer क्या बन जाएगा बेटा second बन जाएगा आगे देखिए अगला question फिर से statement है statement लिखा blood is the medium of transport of oxygen in co2 बिलकुल बात सही है क्योंकि blood के जरीए ही गैसों का transportation होता है और आपको पता है oxygen का transportation rbc के जरीए कितना percent होता है अगर मैं कहूं rbc के जरीए होता है 97 परसेंट और तीन परसेंट जो है वो आपका पास dissolve state में होता है किसके dissolve state किसमें प्लाजमा में लेकिन जब co2 की बात करते हैं तो 70 परसेंट आपके पास आता है bicarbonate के जरीए bicarbonate के जरीए 20 से 25 परसेंट जो है वो आपके पास आएगा hemoglobin के जरीए या फिर rbc के जरीए या फिर rbc के जरीए या फिर कहां जाए 7 परसेंट जो होता है वो प्लाजमा में dissolve होकर जाता है बात तो यह बात बिलकुल सही है फिर बात में लिगा hemoglobin is a red color iron containing pigment present in the rbc यह बात बिलकुल सही है hemoglobin rbc में पाया जाता है iron containing होता है और iron का form किस form में होता है iron होता है यहाँ पर ferrous के form में जिस form में ferrous के form में होता बिटा याद रखिएगा ठीक है तो आपके बात दोनों statement सही है तो answer आपका 4 बन जाए अगला देखिए अगला question आपको क्या कह रहा है अगला question देखिए carbonic anhydrase जो एक enzyme है वो present होता है rbc में भी और plasma में भी लेकिन लिखा है carbonic anhydrase present in rbc at very high concentration बिलकुल सही और यही carbonic anhydrase present होता है plasma में भी लेकिन वो very low concentration के वहाब पर यह बात सही है और आपको पता है कि carbonic anhydrase का काम क्या होत है जब h2o से co2 bind कराना हो तो यहां पर carbonic anhydrase चाहिए carbonic anhydrase चाहिए और यहां पर कौन सा acid बनेगा h2 co3 मतलब carbonic acid और इसे आपको ions में तोडने के लिए भी आपको क्या चाहिए यही carbonic anhydrase चाहिए समझ पा रहें कि नहीं तो इसका मतलब यह है कि h2 co3 को बनाने वाला औ और उसे ions में तोडने वाला भी यह carbonic anhydrase ही है तो आपके पास दोनों बाते सही है answer आपके पास फिर से 4 ही होने वाला है answer फिर से क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा बेटा आगे देखिए अगला question अगला question क्या है the role of oxygen in the regulation of respiratory rhythm center is quite insignificant बिलकुल बात सही है जो हमारे body में जो receptors होते हैं उन्हें chemo receptors कहते हैं जो की detect करते हैं detect करते हैं h plus ion concentration को और co2 को h plus ion concentration और co2 को detect करते हैं वो oxygen को detect नहीं करते हैं इसी वज़ा से कहते हैं role क्या है oxygen का respiratory system में कैसा है आपके पास उसके regulation में quietly insignificant है और emphysema आपके पास chronic disorder होता है बिलकुल होता है और यह cigarette smoking smoking बताईए कौन सा cigarette smoking से आपको long term exposure से क्या हो जाएगा आपको emphysema हो जाएगा आपके जो surface area बड़ा है wall damage होने की वज़ा से surface area कम होगा और emphysema हो जाएगा सांस लेने में दिक्कत और फिर बाद में cancer में भी बदद जागा answer आपके पास four हो जाएगा 105 का भी four answer 105 का answer क्या हो जाएगा बेटा four ही हो जाएगा आगे देखिए अगला question statement लिखा adrenal gland is composed of two type of tissue बिलकुल सही है अगर मैं adrenal gland के बारे में बात करूं तो दो तरह के tissue है बाहर वाले tissue को हम cortex कहते हैं इनर वाले को दिया फिर लिखा human body has one pair of adrenal gland यह बात सही है तो पहला statement गलत दूसरा सही और इस तरह से आंसर आपके पास थर्ड बन गया answer क्या बन जागा बेटा थर्ड बन जाएगा चलिए अगला दी अगला आपके पास matching है which one of the following is the incorrect match आपको इसमें से incorrect match के बारे में बताना है और reference क्या लिया गया है b dna का है ना b dna मतलब right handed right handed helix dna का Watson and Crick वाले dna का तो देखिए आप से कहा जाता है कि चलो मैं dna के बारे में बात करता हूं तो इस dna के बारे में बात करूं तो यह आपके पास एक helix या एक pitch कहलाती है अगर इसके diameter की बात करूं तो यह 20 इंगल स्ट्रॉम का होता है आपको पता है कि एक helix में लगबग 10 base pair होते हैं दो base pair के बीच की दूरी 3.4 इंगल स्ट्रॉम की होती है अगर मैं पूरे helix की बात करूं तो 3.4 इंगल स्ट्रॉम की एक एक base pair की दूरी तो लगबग 10 base pair होते हैं इस तरह से यह 34 इंगल स्ट्रॉम का हो जाता है ठीक है देखें क्वेशन में कहलेगा diameter में आपको 34 इंगल स्ट्रॉम लिखा हुआ है जो की गलत है diameter तो लगबग 20 इंगल स्ट्रॉम का होता है distance between two adjacent base pair 34 इंगल स्ट्रॉम लिखा हुए गलत है यह होता है 3.4 इंगल स्ट्रॉम फिर लिखा है distance between two complete term दो complete turn के बीच की distance उसने 200 इंगल स्ट्रॉम लिखी हुई है यह बात भी बिलकुल गलत है यह 200 इंगल स्ट्रॉम नहीं होगी तो दो complete unit के बीच का दो complete unit के बीच का जो होगा वो आपके पास एक हैलिक्स की दूरी होगी 34.34 इंगल स्ट्रॉम यह बिलकल गलत है सारे और answer 4 बन जाएगा सारे के सारे यहां पर जुतने भी matching दिये हुए सारे गलत है आगे देखिए अगला लिखा हुआ है कि देखिए which one of the following is correct is correct match बेटा देखना थोड़ा सा यह मतलब जो है है माइनूट आ गया है थोड़ा से दियान से देखना मैं तुम्हें आंसर बता दे रहा हूँ प्रोकरियोड में नूक्लियोड होता है सही है हिस्टोन पॉजिटिवली चार्ज बेसिक प्रोटीन लिखी यह लिखा हुआ है यह समझ आनी चाहिए कि हिस्टोन पॉजिटिवली चार्ज बेसिक प्रोटीन होती है हार्जिनीन और लाइसीन रिच फिर बाद में आर्जिनीन देखे लिखा हुआ है यह आर्जिनीन लिखा हुआ है और आर्जिनीन के साथ उन्होंने सामने लिखा हुआ है कि यह है बेसिक अ हुआ है all of these तो answer क्या बन जाएगा आपके पास फोर हो जाएगा ठीक है आगे आगे हमारे पास लिखा हुआ statement 1 dna is acidic substance present in nucleus was first identified frederick misher बिलकुल बात सही यह से frederick misher ने acidic substance बोला था सबसे पहले nucleus के उस material को acidic substance बोलने वाले यह frederick misher थे पिलकुल बात सही है आपको अगर राइबोस समझ आ जाए तो राइबोस का structure यह होता है आपके पहले कार्बन पर भी ओएच है दूसरे कार्बन पर भी ओएच है तीसरे carbon पर ओएच है और फिर चोथे पर नहीं है पांच में पर ओएच है तो एक दो तीन चार पांच तो अगर आप से यह कह रहा हूं कि अगर इस राइबोस से यह क्या है राइबोस शुगर आपको कहा पाई जाती आरेने में और राइबोस सुगर है तो राइबोस सुगर के two days end से अगर मैं क्या करूँ टोदेस end से हम remove कर दे oxygen को क्या remove कर दे oxygen को तो बताइए क्या बढ़ जलता है तो यह बदल जायेगा बदल जायेगा आपके पास d-oxy ribose में तो d-oxy ribose का formula यह हुआ देखे यह यह यहाँ पर OH है यहाँ पर अब OH नहीं होगा यहाँ पर OH होगा और यहाँ पर OH होगा इसका मतलब यह बात बिल्कुल सही है कि आपको RNA में additional OH 2-disc position पर देखने को मिलेगा लेकिन deoxy ribose में देखने को नहीं मिलेगा और नाम सही सुनिए कि ribose से deoxy ribose कैसे बना क्योंकि d मतलब remove होना oxy मतलब oxygen कौन सी position से 2-disc position से ठीक है दोनों statement बिल्कुल सही है answer 109 का 109 का 4 हो जाएगा ठीक है आगे अगला question देखिए और अगला question बताइए आपके पास देखिए कितना बढ़िया question है लिगा हुआ which of the following statement is true for genetic code तो आपको salient feature की बात करनी है और आपको पता है salient feature of genetic code क्या-क्या होते है salient feature में अगर मैं आप से कहूं कि salient feature of genetic code में आपको क्या-क्या feature पता है तो AUG के dual function होता है बिल्कुल क्योंकि ये initiation codon भी है और mithy-o-neen को भी code करता है पिर बात लिखा हुआ है genetic code is nearly universal बिल्कुल बात सही है कि कोई भी genetic code किसी भी organism में same काम करता है AUG mithy-o-neen का काम कर रहा है तो सारे organism में आपको mithy-o-neen ही लाएगा AUG लेकिन कुछ ऐसे भी mitochondrial पर mitochondria पर पाए जाने वाले कुछ code हो कुछ proto zones में पाए जाने वाले code थोड़े differ करते है इसी वज़ा से यहाँ पर turn nearly लिखा हुआ है haul नहीं लिखा हुआ है ठीक है हाला कि mostly मतलब आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जो genetic code है वो कैसे है वो है आपके पास universal हर तरह सेम काम करते है genetic code degenerate होते है मतलब एक amino acid के पास एक से जादा genetic code हो सकता है वो 6 भी हो सकते है वो 4 भी हो सकते है वो 3 भी हो सकते है वो 2 भी हो सकता है एक भी हो सकता है लेकिन 5 नहीं होते है आपके पास codon is read in mRNA in a contagious fashion विलकुल बात सही है contagious fashion का मतलब उसमें कोई कॉमा वगेरा नहीं होता डारेक कोड लिखे होते हैं AUGCDC तो आपके पास ये कोड लगाता लिखे रहेंगे MRNA पर तो आपको ये देखना पड़ेगा कि वहाँ पर कोई भी कॉमा या कोई भी डेस नहीं पायागा तो ये सारी बाते सही हैं आंसर आपके पास फोर हो गया स्वरी थर्ड हो गया जिससे आपको सारे फीचर मिल रहे हैं आगे लिखा हुआ लैक ओपिरॉन कॉंसिस्ट ओफ वन रेगुलेटरियन थ्री स्ट्रॉक्श्रल जीन जिसमें जेड वाई और ए है तो जेड वाई तो आपके जेड के लिए बीटा गलेक्टोसाइडेज है वाई के लिए पर्मियेज है और ए के लिए ट्रांस एसेटाइलेज है बाकी आपके पास सारे ओप्शन्स गलत है और आपको पता है बीटा गलेक्टोसाइडेज का काम क्या होता है lactose को उसके monomer में तोड़ देना मतलब lactose जो disaccharide है वही inducer की तरह काम करता है और आपको पता है यह क्या करता है यह lactose को glucose और galactose में break करता है आगे अगला लिखा हुआ AUG codon has dual function बिल्कुल dual function है अभी मैंने बताया फिर because करके आप region पढ़िये लिखा हुआ AUG code for serine गलत हो गया वाई सब serine नहीं यहां तो methionine होना चाहिए था यहां होना चाहिए था methionine methionine also act as the initiator codon methionine की वाली बात गलत लिख दी है serine लिखा हुआ पर methionine होना चाहिए था इसका मतलब assertion सही reason गलत तो बताइए answer आपके पास क्या हो जाएगा 112 का second हो जाना चाहिए ठीक है आगे देखिए लिखा हुआ in plants morphine is obtained from पहले तो यह बताइए morphine को कौन से प्लांट से प्राप्त किया जाता है उसका नाम है पैपेवर सोमिनी फेरम पैपेवर सोमिनी फेरम नाम है जिसके अन्राइफ फ्रूट के जिसके अन्राइफ फ्रूट के लेटेक्स से प्राप्त होता है अन्राइफ फ्रूट के क्या होता है लेटेक्स से प्राप्त होता है हमें लेटेक्स से प्राप्त होता है आपके पास morphine और morphine का acetylation करा दिया जाए तो किसमे बदल जाता है heroin में ठीक है तो diacetyl morphine को हम heroin करें तो आपके पास ये seed से प्राप्त नहीं हो रहा root से नहीं, leaf से नहीं latex से हो रहा है, answer आपके पास pour हो जाए आगे दिखाए लिखा हुआ है in which type of barriers under innate immunity, ऐसा barrier आपको बताना है, जो innate immunity के अंदर आता है और do the acid and saliva belongs, तो पेट में इस टमक में आपको acid और mouth में saliva किस तरह के barrier का example है, तो आपको पता है innate immunity में चार आपके पास barriers होते हैं एक physical barrier physical barrier में आपके पास skin आजाएगा mucus आता है दूसरा आपके पास barrier में आपके पास acid in the stomach, मुमें saliva, आँकों में आसू है ना vagina में आपके पास acidic medium due to lactic acid bacteria, तो ये सब आपके पास जैसे ear में surumen, तो ये सब physiological barriers में आते हैं ठीक है, उसके अलावा आपके पास यहाँ पर cellular barrier आते हैं और cellular barrier में आपके पास आपके पास आजाएंगे different kind of phagocytic cell, macrophages cell और फिर उसके बाद आपके पास आजाएगा cytokine barrier और cytokine barrier की जब मैं बात करूं तो यहाँ पर virus infected cell अपने अंदर से निकालते हैं alpha interferon जो other non infected non virus infected cells को उनके receptors को modulate करके उनने further infection से बचाने का काम करता है तो यह हमारे पास innate immunity में 4 तरह के मतलब barriers है और acid saliva comes under cellular barriers नहीं physiological barrier yes, physical barrier नहीं cytokine barrier नहीं answer आपके पास second हो जाएगा आगे देखिए अगला question यह देखिए question लिखा how many matchings are correct with reference to evolution evolution के respect में कुछ बाते लिखी हुई हैं जैसे first cellular form of life appeared 2000 million years ago या 2 billion बोल सकते हैं और यह cell जो first cellular form है यह pro career cell के form में थी ठीक है सबसे पहले non cellular मतलब जोना life आई non cellular form of life जिसे virus कह रहे थे को लगबग 3 billion years ago के असपास 3000 million years बोल सकते हैं invertebrate बिलकुल सही है 500 million years ago seaweeds आपको 2, 320 million years ago, jawless fist यह भी सही लिखा हुआ है 350 million years ago लेकिन डाइनासोर सदनली disappeared, disappeared from the earth यह 165 नहीं है यह सिर्फ 65 होना चाहिए 65 होना चाहिए इसलिए आपके पास चार बाते सही हैं एक बात गलत हैं इसलिए आपको लिखा हुआ है यह basic तुम से इतने बड़े question में यह पूछना चाहरा है कि multiple alleles का अगर case हो और multiple alleles कितने हैं alleles के number कितने हैं तो क्या उनके हिसाब से क्या हम genotype को decide कर सकते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं आपने blood group की बात करी जाए तो blood group में blood group को decide करने वाला i gene उसके तीन alleles होते हैं कितने alleles होते हैं एक होता i a i b और i o ठीक आपको पता है कि blood group abio blood grouping शो करता है आपके पास multiple alleles ठीक अब आप से यह कहा जाए कि अगर इसी abio blood group के phenotype की बात करी जाए तो phenotype कितने होते हैं तो phenotype को लेकर तो 4 phenotype है 4 तरह के blood group है a है b है a b है और o है लेकिन इन 4 तरह के blood group को decide करने के लिए genotype आपको कितने पता है तो इसके genotype होते हैं 6 कितने होते हैं genotype कितने होते हैं 6 होते हैं इसके पास alleles कितने होते हैं और IA IA और I O ये decide करते हैं A blood group जबकि I B I B I B और I O ये decide करते हैं आपको B blood group और I A और I B ये decide करते हैं आपको AB blood group और जबकि I O और I O ये decide करते हैं आपको O blood group कहने का मतलब आप 6 genotype याद कर सकते हैं चलो यहां तो याद है लेकर multiple allele के case में अगर आपको allele के नंबर पता हो और genotype निकालना हो तो उसका एक formula भी होता है जी जीनो टाइप बराबर जीनो टाइप बराबर multiple allele के case में बात कर रहा है तो वो होता है n by 2 n minus 1 यह होता है ठीक है sorry n plus 1 तो अगर मैं आपसे यह कहूं n बतलब यहां पर ही हम रख लेते हैं तो n बराबर यहां पर 3 allele n बराबर क्या है 3 allele तो आप बताईए 3 बटा 2 और 3 प्लस 1 तो आपके पास यह लगबग 12 बटे 2 आ गया कि नहीं और 6 आपके पास genotype निकल कर आ गए जो की हेबियो ब्लड ग्रूपिंग में होते हैं इसका मतलब यह फॉर्मूला वह फॉर्मूला है कि अगर किसी का मुल्टिपल एलिंग का केस दिया हुआ है और आपको उसके क्रॉमूसॉमिं क्वीण- वॉर्कर एंड ड्रोन χनी इपी रिस्प्jem आपको पता है की ऐनी फीमेल जो होतें एक्यूड वे सेग्शुल री Millennium से बनते हैं और उन में टूइन बराबर 32 क्ईक्रो मूसॉम होते हैं और जबकि मेल जो होता है जो मेल की बात है वो मेल बनता है पार्थिनो जनैसे से हैपलॉइड होता है और हैपलॉइड में 16 क्रोमोसोम होते हैं फीमेल दो तरह के होते हैं एक आपके पास queen है queen आपके पास 32 क्रोमोसोम रखेगी और आपके workers जो होते हैं वो worker भी आपके पास female होते हैं 32 क्रोम मेल याद रखिएगा ये है बिस तराइल फीमेल हो जब कि मेल जो होता है एक क्वरटाइल मों घू41 के अज़र आप किपास ऑंसर नाहीं बन गया الोा स efficacy से आगे लिखा विच वन आप दी फॉलोइंग आर टाइप ओफ करेक्टर तो पेटा आपको क्या पता है कि करेक्टर सो ट्रेट में अंतर क्या होता है तो हमने कहा कि करेक्टर जैसे कि हमने का आई कलर यह करेक्टर जैसे मैंने का हाइट करेक्टर लेकिन हाइट कितनी है तीन आपके पास ट्रेट है तो उसमें से आपको पता है कि इंदा केस ओफ इंदा केस ओफ मेंडेलियन जनेटिक्स आपको करेक्टर सेवन मिले हैं लेकिन ट्रेट मिले हैं सेवन फेर सेवन पेर में आपके पास करेक्टर में हिस्टेम हाइट करेक्टर है बिलकुल करेक्टर यह क् पॉजीशन ओफ लार ये भी करेक्टर है क्योंकि आपको इसका ट्रेट देखने को मिल जाएगा जैसे टर्मिल फ्लार एक्जियल फ्लार ही और इसमें आपके पास तीनों की तीनों करेक्टर हैं जबकि इनकी ट्रेट के हमने बात कर ली है अंसर फोर हो जाएगा आगे देखिए इन हुमन ब्लड ग्रॉप इस गुड़ एक्जामपल अभी बिल्कुल अभी बताया कि ब्लड ग्रॉप जो है था हमें हुमन का मुल्टिपल एक्जामपल है क्योंकि एक जीन दो से जादा एल के पास फोर बन जाएगा ए और बी मतलब ए और आर इस करेक्ट हैंड करेक्ट एक्स्प्लेनेशन भी आपको देखने को मिल जा रहा है अगला क्वेश्चन देखिए 120 विच वन आफ दी फॉलोईंग आर इनकरेक्ट स्टेट्मेंट निकालना पेटर देखो देखो क्या लि आना चाहिए था गुलुटामेक आसे इस पोजिशन पर आ जाता है वैली आना चाहिए था जी आ जाता है जी तो आपके पास यह आपको एक जैनेटिक पॉल्ट है जहां पर वैलीन आ जाता है ठीक है फिल निका फैनल कीटो नूरिया ओटोसोमल डॉमिनेंट रेट है यह ब रेसेसिव डिजीज है बिटा कैसी है फॉटोसमल रेसेसिव फैनल कीटो नूरिया इस इन बॉर्ण एरर ऑफ मेटाबोलिज्म यह पास सही है आपको पता है कि फैनल एननीन अमीनो आसेड फैनल एलनीन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम की प्रदिस्स में ठाइरोसीन में आगे इसका मतलब आपके पास यह फैनल एननीन हाट्यूमलेट होता रहेगा और यह यह जमा होता रहेगा और convert हो जाएगा और urine के जरीह आएगा और black color की urine भी हो जाती है और skin के pigmentation भी देखने को मिल जाएगे तो आपके पास यह आपको पता है फैनल ketonuria आपके पास यह pleiotropy का भी example है one gene carries more than one phenotype या फिर character या फिर तो आपके पास इसमें गलत जवाब निकालना था तो second हो जाएगा आगे अगला लिखा हुआ विच आप दी फॉलोइंग इस इनकरेक्ट स्टेटेठ्मेंट worst of the following एक इनकरेक्ट स्टेठ्मेंट की बात कर रहा है देखे न्य blessed तै न्याफंकि दॉर्य विंट्रल लीव बिल्कुलव गलत है क्योंकि बुलीभ इनकि मोनो कॉट लीव में जो की आईसो बाइलेटरल होती है हना आपको पास यह बुल्ली फॉर्म सेल अपर सर्फेस पर है जो की वॉर्टर को इस्टोर करते हैं जब लीफ को रोल और अन्रोल करने में इनका एक इंपोर्टेंट रोल होता है लेका वो माइको रोज़ा पैरसेटिक अडाप्टेशन है बिल्कुल गलत है यह तो सिंबियॉटिक अस्फियाशन कैसा है से प्यूल हमेंचा यह थो आपके पास यह सारे स्टिटमेंट गलत है Still और लिपल आप होता क्या है आपको पता है कि वह यार्ड ग लेकिन चा偍ा और यह जुब आपके पास कहलाते हैं यह बाइबलेंटबी कह सकते हैं इन्हें हम वाइवावेलींट वी कह सकते हैं और टेत्राड वी कह सकते हैं वाइवेलन्ट ओर टेट्राड की फॉर्मेशन वि थी आपको II जाइगोटीन में होमोलोगस क्रोमोसों की पेरिंग को हम साइनेपसिस कहते हैं वाइबलेंट का फॉर्मेशन या टेट्राड का फॉर्मेशन लेकिन टेट्राड और किलियर्डी सीन इन पैकाइटीन जब यहां पर इनके बीच में लॉंगी ट्यूटनल स्प्लेटिंग होती ह तो पूछ रहा है कि टेट्राड बना कैसे तो चार हूमोलोगस क्रोमोसों में फिनक है आगी लेकिन इन में लेखने को नहीं मिलेगा क्योंकि टीमवी वाइरस है तो यह अपने नंबर बढ़ाने का तरीका इनका अलग है इन तो तब होगा ना जब यह सेल से बने होंगे इस सेल डिवीजन इन में हो गए नहीं खुदी इस स्ट्रक्चर कहलाते हैं अंसर आपके पास फूर हो जाएं 123 का आगे लिखा हुआ विच आप फॉलॉइंग स्टेट्मेंट इस करेक्ट किसके रिगार्डेंग एस फेस के रिग पूरे इंटरफेस में ग्रोध होती रहती है फिर लिखा हुआ यह रहा है यह सेंट्योल का डूप्लीकेशन भी लिख देते वह वह सही थी इनों बाते सही हैं फर सेकेंड थर्ड और करेक्ट क्या मैं अंसर 124 के थर्ड पर जा सकता हूं बताएं ठीक है अगला बताओ अग आपको पता है यह शुगर है और यहां पर ओएज जुड़ा हुआ है तो यह राइबोज शुगर है हाला कि कलर आपको नहीं दिख रहा होगा लेकिन मैं बता दे रहा हूं यह कौन सी शुगर है राइबोज है और यह एडिनीन जुड़ा हुआ है इसका मतलब यह है कि यह ह है शुगर प्लस बेस का कांबिनेशन और सुगर प्लस बेस के कांबिनेशन को हम कहते हैं न्यू क्लियो साइड क्या कहते हैं और शुगर और बेस में वीच में जो बॉन्ड होता है उस बॉन्ड का नाम होता है गलाइको सिडिक बॉन्ड कौन सा बॉन्ड गलाइको सिडिक हो जाएगा एडिनोसें यह नाम लिखना पड़ेगा कि एडिनी नहीं है एडिनोसें है यह तो अंसर आपके पास सेकंड हो जाएगा है यहां पर फॉस्फेट जोड़ चुका होता ठीक है आगे लिखा हुआ रीड़ दा एक्जांपल प्रॉपर्ली लिखा हुआ तो आप मुझे बताना तो आप मुझे बताना मॉर्फीन और कोडी याद आया मॉर्फीन और कोडी एलकोलाइट होते तो आपके पास सेकंडरी मेटापॉलाइट से सारे के सारे से secondary metabolites हैं, बिलकुल है, morphine भी है, abarin भी है, recent gum, सारे की सारे, all have identifiable function, तो ये जब secondary metabolites हैं, तो इनके identifiable function नहीं होते हैं, इनका regular physiology में, इनका कोई भी role हमें नहीं पता, हाला कि अभी तक कहा जाता है, कि इनका कोई identifiable function, इनकी normal physiology में नहीं होता, हाला कि defense में काम करते हैं, ये कुछ chemicals जो की आपके पास एक तरीके का parasitic, वो sorry, prediction defense है, आपके पास देखिए, all have not identifiable function at the moment, बिलकुल ठीक है, all are the primary metabolites नहीं, जब एनने secondary बोला तो ये primary नहीं है, तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ A और C सही है, और दो statement सही हैं, तो answer third बनेगा, दो statement सही है, answer क्या बन जागा, third, दो statement सही है, आगे देखिए अगला, दो, all person are vulnerable, वैसे तो लिखा हुआ है, सारे function, सारे person sexually transmitted infections से vulnerable है, but there are incidents are reported to be very high among persons age group, तो पोई कह रहा है कि STI जो होते हैं, वो सम्में फैल सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा नाजुक एज कौन सी होती है, जिसमें STI के फैलने का, मतलब संभावना जादा होती, तो वो 25 से 35 ना होकर, 5 से 10 ना होकर, हम 15 से 24 को मांते हैं, टीनेज से लेकर शुरुआती, आपके पास reproductive phase मांते हैं, वो sexually transmitted infection के लिए सबसे ज़्यादा vulnerable होती है, आगे देखिए, लेका हुआ है, ट्रैकिया डिवाइड होता है, into primary bronchi at the level, तो आ ट्रैकिया आपके पास thoracic, thoracic vertebrae से आपके पास क्या कर रहा है, यह क्या बट रहा है primary bronchus में, आपको पता है, ट्रैकिया primary bronchus, फिर secondary bronchus, फिर आपके पास terminal bronchus, फिर आपके initial मतलब lobular bronchiol, फिर terminal bronchiol, and then आपके पास alveoli और उसकी duct पाई जाए, आप देखिए, कि यह कहा पर बटा हुआ है, ट्रैकिया तो ट्रैकिया बटा है, C5 पर, C5 मतलब cervical 5 पर नहीं, लंबर 5 पर नहीं, आपके पास thoracic 2 पर नहीं, यह थम थुरसे 5 की बात करना है, फिर थुरसे 5 की बात करना है, फिर थुरसे 5 ठीक है, आगे, which one of the following is incorrect statement, incorrect statement बताना है, बताना मुझे, दे क्योंकि अगर मैं ABA के antagonistic किसी को रखोंगा, तो जिब्रालिक आसिड को रखोंगा, क्योंकि जिब्रालिक आसिड या जिब्रिलिल, वो होता है, वो आपके seed germination में help करता है, जबकि ABA, Epsosic Acid, seed dormancy को बढ़ाता है, seed germination को रोपता है, तो यह आपके पास जिब्रालिक इतायलेन आल्सो कॉल्ड इस्ट्रेस हॉर्मोन बिलकुल नहीं, यह भी ABA का नाम है, इसे इस्ट्रेस हॉर्मोन, ABA को कहते हैं, फिर देखिए लिका हुआ है, जी ए स्टीमुलेट दा, क्लोजर ओफिस्टोमेटा, यह भी बात गलत है, हिस्टोमेटा के क्लोज होने में, र साइट काईन जैसी एक्पीटी यहां पर किसमें देखने को मिलेगी टूफोडी आउक्जिन है इसकी अक्टिविटी देखने को नहीं मिलेगी जिएटन्एं में मिलेगी क्योंकि आपके पास पता है कईने जियसे इसा कर cioè होते हैं आपके प्लांट सोर्स है जबकि काइने इनिबल सोर्स होता है है आपके पास हेरिंग डिया ने आप फिश से निकाला गया था पता है ना आगे आगे लिखाओ विच आप दी फॉलॉइंग ऑउग्जिन इस ऑप्टेंट फ्रॉम प्लांट तो प्लांट से अगर ऑउ कर रहे हो तो हमें पता है कि तुम जाये सिंथेटिक ऑउकस데 के पास सुरी हापके पास निकालोगे तो नेचरल ऑउकजिन के बंठ्धब के नाम पर आपके पास कौन से यहां हैं थो हम कह सकते हैं किा इसे एसेड एंड डोल व्यूटारिक एसेड इस दा नैचुरल आपके पास ऑगजिन जबकि सिंथिटिक की बात करी जाए सिंथिटिक जो आपके पास आपको प्लांट से अगर ऑगजिन प्राप्त करना है तो आप आईए से कर सकते हो इससे नहीं कर सकते है अगला बताईए लिखा हुआ विच आप दी फॉलॉइंग स्टेट्मेंट इस करेक्ट इसमें से कौन सा स्टेट्मेंट करेक्ट है देखिए बेसोफिल सिक्रीट हेपारिन हेपारिन हिस्तामीन सिरोटोनेट ठीक है तीनों रिलीज करेक्ट बेसोफिल सिक्रीट वैसोडाइलेटर वैसोडाइलेटर आपके पास chemical substance histamine ठीक है क्योंकि serotonin vasoconstrictor होता है और eosinophil 2-3% होते हैं WBC की यह भी बात सही है 132 का 4 ही होगा 132 का answer 4 हो जाएगा सारी बातें यहां पर सही है ठीक है अगला बताएगी लिखावाई decrease the level of several hormone in human maternal blood are necessary for maintenance of pregnancy यह बाली बात गलत हो गई क्योंकि यह decrease level नहीं होना चाहिए यह तो होना चाहिए increase level ठीक है फिर लिखा human female immediately after implantation the inner cell mass differentiate होता है outer layer of ectoderm में और inner layer mesoderm में और फिर इस दोनों के बाद इनके बीच में एक और layer आती जिसे हम कहते हैं mesoderm तो ectoderm, endoderm और mesoderm करके तीनों जर्म लियार पाई जाएंगी और उसी को हम कहेंगे amniots ठीक है तो आपके पास यह वाला statement सही एक गलत दूसरा सही आपके पास क्या answer थर्ड नहीं बना है 133 का थर्ड बन गया पिटा कोई problem मुझे तो लगता है नहीं होगी आगे देखे अगला question लिखा हुआ in human female sorry male accessory glands के बारे में बता रहा है paired of seminal vesicle ठीक है single होती है prostate सही है और double में आपको bulbo urethral gland या फिर copus gland पाई जाती है यह बाद भी सही है क्या problem है फिर बाद में the penis is the male external external genitalia यह भी सही है ठीक है जबकि bartholand gland accessory gland के दोर पर female में पाई जाती है तो आपको दोनों statement सही है कोई problem नहीं answer 4 आगे which of the following is called molecular scissor मतलब molecular scissor मतलब genetic catchy किसे कहते हैं जिससे gene को मतलब DNA को cut कर सकते हैं उसे हम कहते हैं restriction endonuclease मतलब restriction enzymes को हम कहते हैं molecular scissor जबकि DNA ligase को तो हम glue कहते हैं gond of the genetic हाना और आपके पास यह हो जाएगा polymerase DNA से DNA बनाएगा और beta galactosidase का काम होगा lactose को किस में बदल देगा glucose और galactose में बदलने का काम किसका होगा beta galactosidase का इस तरह से आपके बास 135 का second answer हुआ कि molecular scissor हम restriction enzymes को कहते हैं तो इस तरह से हमने आपको 101 से 135 तक question करा दिये बेटा इसके बाद के question 135 से मतलब 136 से 70 तक आपको challenge दर कराएंगे आदे हुआ फिर उसके बाद आपको अगले further question को कराने के लिए आएंगे विक्रम सर हैसे लगे रहिए पढ़ते रहिए और अपना खयार रखिए थैंक यू सो मच hello everyone question number 101 to 135 अभी अब question number 136 to 170 I will be discussing question number 136 आपके सामने है in order to insert alien DNA at the site of ampicillin resistance gene in PBR 322 the restriction endonuclease can be तो PBR 322 हम लों को पता है यह PBR 322 क्या है यह plasmid bolivar rodrigs artificial vector और इसमें ampicillin resistance और tetracycline resistance यह selectable marker की तरह यहाँ पर use होते हैं तो यह ampicillin resistance के लिए हो गया gene यह यहाँ पर tetracycline resistance के लिए हो गया और इसके अलावा यहाँ पर repressor of primer और यह oride origin of replication जहांसे replication start होगा तो यहाँ पर recognition sites देख ली जाएं restriction enzymes की तो यह ampicillin था ampicillin resistance जी और यह tetracycline resistance tetracycline resistance कि यहाँ पर ampicillin का पूछा गया तो ampicillin में कौन-कौन से होगी ampicillin में यह ampicillin में यह पी वी यू वन और पी एस्टी वन और पी एस्टी वन और यहाँ पर पी वी यू टू प्रोडियस वल्गैरिस और इसके अलावा यहाँ पर eco r1, clay 1 और हिंद d3 का भी है eco r1, clay 1 और हिंद d3 तो यहाँ पर दिया हुआ है pv2, bam h1, eco r1 और pst1 तो यहाँ पर क्या होगा pst1 जो ampicillin resistance में present है और यह pbr 322 322 इसे जो नंबर दिया गया है वो इसे differentiate करने के लिए बाकी से जो बाकी जो वहाँ पर बनाए गये थे artificial vectors उनसे differentiate करने के लिए उनसे अलग करने के लिए से नंबर दिया गया था PKI plasmid है BR जो है बॉलिवर और रोटरिक्स Now we move to another question question number 137 इन C4 plants plasmid estimate are used for transport of तो C4 plants में mesophyll और mesophyll के अलावा यहाँ पर bundle sheet cells होती है तो mesophyll cells में यहाँ पर phosphoenol pyruvate यह carbon dioxide accept करता है bicarbonate के form में यह आएगा और इसके बाद यहाँ पर बनेगा oxaloacetic acid और oxaloacetic acid से फिर बनता है malate यह aspartate malic acid यह aspartic acid और यह फिर transport होता है plasmodis meta के त्रू bundle sheet cells में यह mesophyll cells हो गए यह bundle sheet cells हो गए यहाँ पर यह आएगा और इसके बाद फिर यह जो malic acid आएगा इसका यहाँ पर decarboxylation होगा जो calvin cycle के दोरह fix होता है और malic acid से जब decarboxylation हो जाएगा यह चार कारबन का था malic acid और aspartic acid भी चार कारबन के और malic acid से जब decarboxylation हो जाएगा तो तीन कारबन का product यह transport होता है फिर से bundle sheet cells से mesophyll cells में और तीन कारबन वाले जो product बनता है वो होता है pyruvate pyruvate acid तो c4 acid from mesophyll cells to bundle sheet cells c4 from mesophyll cells to bundle sheet cells सही दिया हुआ है c4 acid from bundle sheet cells to mesophyll cells c4 from bundle sheet to mesophyll यह गलत है c4 नहीं यहाँ पर क्या होना चाहिए था c3 होना चाहिए था c3 acid from mesophyll cells to bundle sheet cells C3 कहां से आएगा C3 आता है mesophyll cell से bundle sheet cells में ये भी गलत है C3 नहीं आता है C4 आता है C3 acid from bundle sheet cells to mesophyll cell C3 C3 from bundle sheet cell to mesophyll cell ये सही है तीन carbon वाला जो pyruvate है pyruvate acid ये transport होता है bundle sheet mesophyll cell में bundle sheet cells है A सही है और D सही है बाकी यहां पर B और C गलत दिये हुए तो 137 का correct answer हो का यहां पर first now we move to another question question number 138 photosynthesis के लिए दिया हुआ है only physical process only chemical process physical chemical process या exergonic process photosynthesis क्या है photosynthesis ये redox है पहली चीज redox reaction और दूसरा यहां पर क्या है यह endergonic process है exergonic नहीं इनर्जी देनी पड़ेगी energy release नहीं होगी और तीसरी चीज यह कैसा है physical chemical process physical chemical physical chemical किस वज़े से क्योंकि यहां पर radiant जो light energy है उसको convert किया आता है chemical energy में तो physical chemical process only physical गलत only chemical गलत exergonic गलत यहां पर होना चाहिए 138 is third next question number 139 find the correct statement from the following statement in plants light saturation occurs at 10% of the full sunlight तो यह सही है 10% of full sunlight पर plant में light saturation हो जाता है इसलिए light rarely limiting factor है except dense forest यह फिर जहां पर shaded areas हो वहां पर light limiting factor हो सकता है the concentration of carbon dioxide in atmosphere 0.03 to 0.04% यह भी सही दिया हुआ है C3 plants saturation to carbon dioxide concentration beyond 450 microliter per liter यह सही है और C4 plants का saturation प्रेशन आता है 360 microliter per liter इसलिए जो present इस समय जो atmosphere में carbon dioxide concentration है वो पूछा जाता है किसके लिए तो यह 380 है microliter per liter लबग लबग present carbon dioxide concentration तो यह किसके लिए saturation saturation होगे C4 plants के लिए बड़ यह C3 plants के लिए क्योंकि इसका saturation है 450 तो इससे भी ज़्यादा हो सकते है यह बढ़ाया जा सकता है तो correct answer यहां पर 4 statements है A, B, C and D तो यहां पर right answer होगा all are correct 139 is fourth another question question number 140 which one of the following is correct match यहां पर correct matching पूछी के germ poor germ poor कहां पर जहां पर exine absent होता है pollen grain में यह exine और जहां पर यह sporopollen इनका जहां पर absent है वहां पर germ poor entine जोगा यही से pollen tube बनाएगा तो embryo sac गलत दिया हुआ है pollen grain female gametophyte pollen grain क्या है male gametophyte है male gametophyte क्या हूँ क्योंकि यह microspore से बन परहा है microspore जोगा germinate हो करके male gametophyte या pollen grain बनाता है तो female gametophyte गलत हो गया funicle funicle stamen में filament present होता है funicle नहीं funicle कहां पर है ovule में होता है micropile micropile ovule से सही है micropilar end और chalazal end जहां पर यह integuments incomplete है यहां पर यह basal end है यह chalazal जहां से arise हो रहे है वो chalazal end जहां पर यह absent है incomplete है इसे end को बुलते है micropile और इसे end को बुलते है micropilar end तो correct matching है यहां पर fourth 140 is fourth another question question number 141 which one of the following statement is correct यहां पर correct statement पूचा गया tapitum is the innermost layer of microsporendium तो microsporendium में tapitum innermost layer है nutrition provide करती है nourishment के लिए यूज होगी सही है यह और यहां पर ploody polyploid condition होगी multi nucleate हो सकते है और यह क्या बनाते हैं यह यूबिश granules जो इस पॉरो पॉलिन के फॉर्मेशन के लिए भी होगा तो इस पॉरो पॉलिन तो इस पॉरो पॉलिन तो यहां पर cells of tapitum possess dense साइटोप्लाज साही है सेल्स ऑफ टैपिटम जनरली है तो यह सारे यह स्टेटमेंट यहां पर सही दिया हुए माइक्रोस पॉर एंडियम की वाल में बाकी की जो तीन लियर से क्या वहा है जापलाइब्स किससे ऐं रहे है यह ंडिय यूट वरchn रह cathedral यह और ब्सक्राइब ट लोगे मीन प्लस एंवी important लैसे में एक सब्सक्राइबaska मईब्स最 ए्वन इस सण उबिया हुआ है यह फंक्शन माइक्रो میक्रो सफोर्म माइक्रो ससे यहां पर चार मेगा स्पोर्ट बए इसे यह से ठीומ कर जाते हैं जो मात मैप्रोपाइलर जो चले जलेंट वाल है वो फंक्षनल होगा और वो बनाता एक फिर फंक्षनल मेगा सपोर रहता है और फंक्षनल मेगा सपोर से फिर यह मेthen प्हु त dalating के राइस होगा second assertion is true but reason is false next question 143 in humans cardiac muscles are striated in appearance cardiac muscles जो होते हैं ये cylindrical हैं और ये branching show करते हैं ये branch structure भी है और ये कैसे होते हैं uninucleate हैं ये एक cell intercollected disc हैं ये intercollected disc और इसमें gap junctions present होते हैं तो striated in appearance सही दिया हुआ है और ये कैसे होते हैं involuntary inhumans cardiac muscles are involuntary और myogenic क्यों है क्योंकि ये auto excitable है इसमें impulse generation जो है वो खुद की activity से होगा as a node as a node जो है modified cardiac muscle cell ही है तो correct answer यहां पर दोनों जी statement सही हैं बहुत statement 1 and statement 2 are correct 143 का correct answer यहां पर 4th now we move to another question question number 144 given below are two statements दो statement दिये हो है multiload 375 is a type of copper releasing ये क्या है contraceptive and lipis loop are a type of non-medicated IUDs non-medicated तो ये plastic के बने हुए है और यहां पर copper जो का ये इसका mechanism of action क्या है ये sperm की motility को suppress करता है sperm motility is suppressed और lipis loop जो है copper या hormone निकुछ नहीं release करेगा बढ़ ये क्या करता है a septic inflammation पॉल्स करता है जिसकी वज़े से phagocytic cells का number बढ़ जाएगा तो इस पर्म की phagocytosis करवाएगा तो यहां पर first statement भी सही है second statement भी सही है both statement one and statement two are correct 144 is fourth another question question number 145 match the column and select the correct options यहां पर आपको correct option बनाते है lady bird यह क्या इसके लिए biocontrol efforts mycorrhizal mycorrhizal is a association of fungus with roots of higher plants fungus plus roots of higher plants तो यहां पर जो fungus है इसका genus क्या होगा इसका genus होता है glomus glomus is the genus of fungus to mycorrhizal mycorrhizal में क्या हो गया यह glomus है biological control biocontrol agent कौन से है trichoderma यह fungus है और इसमें trichoderma हर्जी है नम bio gas bio gas यह कहां से यह methano archibacteria archibacteria में methanogenes और methanogenes का example है methanobacterium तो यहां पर fourth का answer होगा first bio gas में use होते हैं bio gas में main gas है methane second number पर आता है carbon dioxide और बाकी जो है वो traces में H2S वगरा hydrogen वगरा तो correct answer यहां पर first is C second is D and third is B and fourth is A तो 145 का correct answer यहां पर होगा second next question 146 how many matching are correct soma clones genetically identical होते हैं तो सही है soma clones के हैं जो X plant हम लोग use करते हैं tissue culture में इन से जो plants तैयार होते हैं तो वो somatic clones कहलाएं somatic body से तैयार हुए और चुकि genetically identical है तो इसके soma clones बोलते हैं X plant X plant tissue culture में use किया जाता है any part of the plant organ, tissue, cell कुछ भी जो use किया जा रहा है उसको X plant बोलते हैं तो यह भी सही है micro propagation जो thousands of plants हम लोग use prepare करते हैं propagate करते हैं with the help of tissue culture तो इसी को micro propagation कहते हैं और यह actually micro propagation इसका application है tissue culture का application है micro propagation और virus free plants यह meristam culture से opt-end किया जाते हैं यह भी सही है और virus free क्यों होते हैं क्योंकि यहां पर division जो है काफी fast हो रहता है plus vascular supply नहीं होगी तो इस वज़े से virus free होता है meristam culture तो 146 का correct answer यहां पर 4 ही सही दिये हो 146 is second now we move to another question question number 147 human protein alpha-1 anti-tripsin is used to treat alpha-1 anti-tripsin यह किसमें यह emphysema emphysema किस से related है cigarette smoking से mostly और इसमें alveolar wall gets damaged जिसकी वज़े से surface area जोगा gases exchange का वो reduce हो जाता है तो इसमें हम लोग use करते है alpha-1 anti-tripsin 147 का correct answer यहां पर fourth next cotton ball worm is controlled by protein encoded by gene तो यहां पर protein कौन सी है जो cotton ball worm को control करती है cry 1 AB है एक है cry 1 AC और एक है cry 2 AB तो यहां पर cry 1 AC और cry 2 AB यह दोनों ही use होते है cry 1 AB जो है यह नहीं यह कौन बोरर के लिए तो बोथ 1 and 2 148 का correct answer होगा third another question question number 149 assertion in gel electrophoresis DNA moves towards the anode DNA किसकी तरफ move करता है anode की तरफ क्योंकि DNA कैसा है positive charged molecule the anode जो cathode है यह electrode जो है यह कैसा होगा यह positive cathode जो होता है वो negative तो DNA खुद कैसा होता है DNA खुद negative होता है इसी वज़े से यह आनोड की तरफ move करता है DNA positive charge यह गलत दिया हुआ है तो DNA कैसा है negative और negative किसकी वज़े से होता है तो phosphate molecules की वज़े से negative charge होगा इनके पास तो assertion सही है but reason is false 149 का correct answer होगा second next question 150 select the correct option for the given diagram यहाँ पर diagram दिया हुआ है यह spas tank bio reactor spas stir tank bio reactor का टाइप है और इसमें यह sparger लगा हुआ है sparger क्या करता है यह air bubbles को inject करेगा infuse करेगा इसमें air bubbles को और air bubbles क्या करता है यह oxygen के लिए surface better surface area provide करेंगे जिसकी वज़े से microbial growth अच्छी होगी culture better होगा fast होगा तो spas stir tank bio reactor यहाँ पर correct answer 158 second next question 151 which one of the following is the correct match यहाँ पर correct matching पूची गई है ethidium bromide यह इस training के लिए use किया जाता है gel electrophoresis में और इसके बाद cloning vector cloning vector क्या है यह bacteria phase cloning vector foreign gene को clone करने के लिए replication के लिए virus और plasmid most commonly use किया जाते है तो यह सही है PBR 322 यह artificial plasmid है और PBR 322 में PKI यह plasmid और BR हो गया bolivar and broadregs और 322 इसको number दिया गया है बाकी plasmid से differentiate करने के लिए तो यहाँ पर भी matching के हैं सारी सही है 151 का correct होगा fourth next question 152 which one of the following is the incorrect match यहाँ पर incorrect matching पूची के लिए डियने डियने कैसा है hydrophilic molecule सही है डियने हाइड्रोफिलिक है equa solution में soluble होगा इसकी activity के लिए जरूरी है और hydrophilic किस वज़े से यह यहाँ पर phosphate group की वज़े से phosphate में जो negative molecules है water को attract करेंगा hydrogen bonding होगी तो hydrophilic ऐसा ही है इसके बाग टी आई प्लाजमिड है tdna transfer dna में ti plasmid ti के tumor inducing preventing यहाँ पर गलत दिया हुआ है तो second यहाँ पर incorrect होगा retro virus retro virus यह vector की तरह use होते हैं सही है insertional inactivation insertional inactivation यह किसमें होता है यह beta galactosidase gene में होता है तो यह भी सही है तो 152 का answer यहाँ पर होगा second next question which association group given the definition of biotechnology biotechnology की जो definition थी वो European Federation of Biotechnology EFB इन्होंने दी थी और इसके according क्या था integration of natural science and organism cells parts thereof and molecular analogs for products and services तो इसमें classical plus modern biotechnology को integrate लिया गया है तो correct answer 153 का क्या होगा third next question 154 ventricle of rock contains तो ventricle of rock में यहाँ पर three chambered heart है और यहाँ पर क्या होगा mixing होगी right atrium से जो blood आएगा वो कैसा होगा वो deoxynated blood और left atrium से जो आएगा वो oxynated blood तो यहाँ पर होगी mixing deoxynated blood deoxynated blood no blood तो यहाँ पर 154 का correct answer क्या होगा mixed blood और यहाँ पर circulation अगर पूछा जा तो यहाँ पर incomplete double circulation 154 is fourth आगे देखें question number 155 greater biological diversity of tropics than temperate region is due to the the tropics में ग्रेब बायोडावर्सिटी ज्यादा है उसका reason के है तो presence of more seasonal environment तो यहाँ पर morning less seasonal of frequent glaciations in the past यह कहां होई यह temperate region में होई ट्रोपिकल में नहीं और highly variable climate and availability of less solar energy less solar energy नहीं एक्वेटर पर जहाँ पर ट्रोपिक रीजन है वहाँ पर ज्यादा solar energy आएगी तो लेस यहाँ पर गलत दिया हुआ है highly variable climate variable नहीं होगा availability of more solar energy which contributes to higher productivity तो यहाँ पर correct answer होगा fourth solar energy ज्यादा है और जो यह higher productivity के लिए contribute करेगी तो 155 का right answer यहाँ पर fourth next question 156 given below are two statements in mango and coconut the fruit is known as droop say mango and coconut में और यह किस से develop होता है यह monocarpillary superior ovary है दोनों में मोनों कार्पिलरी सुपेरियर ओवरी से और in mango the pericarp is well differentiated in an outer thin epicarp middle stony heart mesocarp and inner freshable flashy edible endocarp तो यहाँ पर middle stony heart mesocarp यह नहीं और यह भी गलत दिया हुआ है यह आपस में first is correct but statement two is incorrect 156 का right answer हो यहाँ पर second next question 157 the tiger senses in our national parks and tiger is the wisdom based on तो यह density निकालने के लिए हम लोग indirectly भी measure करते हैं वैसे most appropriate जो है वो डिरेक्ट काउंटिंग की जए तो इसके लिए क्या यूज करते हैं tiger के लिए tiger के लिए पल्ग माउस and directly counting by seeing पल्ग माउस and fecal pellets only पल्ग माउस only fecal pellets तो often based on often जो यूज किया जाता है वो method है पल्ग माउस and fecal pellets 157 is first next 158 which one of the following are found in hot spring conditions heart springs में यहाँ बर कौन से आर्की बैक्टिरिया और आर्की बैक्टिरिया में भी thermo acidophiles जो high temperature और acidic medium दोनों प्रिफर करेंगे आर्की बैक्टिरिया यहां पर 158 का correct answer होगा first next which one of the following is not a functional unit of ecosystem system तो functional unit यह functional aspects अगर ecosystem के देखे जाएं तो energy flow decomposition productivity stratification तो productivity होगी decomposition होगा energy flow होगा और nutrient cycling यह होने चाहिते stratification यहां बर गलत यह हुआ stratification के vertical distribution of different species तो 159 का correct answer होगा fourth next question 160 which one of the following is odd fragmentation humification stratification stratification यह mineralization तो यह सारे steps के इसके दिए दूए है यह decomposition के fragmentation humification mineralization leaching catabolism यह steps है इसके और stratification अभी इमनों बने देखा vertical distribution of different species तो यह stratification यहां पर गलत है 160 correct answer is third now we move to another question which association exemplifies commensalism commensalism को कौन बताता है तो commensalism किस type का है यह प्लस zero type का population interaction का example है एक का फाइदा है दूसरे का ना फाइदा है ना नुकसान है तो orchid and mango यह epiphyte की तरह grow करता है mango plant पर mango tree पर तो यह सही है a great and balance of terra the cattle a great और यह किसके साथ cattle के साथ होना चाहिए था birds silverfish and adamsia यहां पर silverfish नहीं यहां पर क्या होना चाहिए था prawn fish and barnacles and cattle barnacles किस पर balance of terra पे तो correct answer was sirf egg 161 is fourth next question which one of the following is the correct match with reference to biodiversity the biodiversity अगर देखी जाएं यहां पर 162 तो यहां पर one correct answer होगा fishes 28,000 species beetles इसकी 3,000 species नहीं और kids और ants इंगी 20,000 species तो fishes की होनी चाहिए थी 28,000 यह साहिए 162 इस फर्स्ट नेक्स्ट क्लास में में लिया इंक्लूट फैमिलीज तो क्लास में में लिया में जो फैमिलीज और यह फैलेडी और कैनेडी कैनेडी डॉक्स की फैमिली और फैलेडी कैट्स और और इसमें यह और पॉलिमर नियल्स प्लांट की फैमिली तो यहां पर बोथ वन एंड टू इल्बी दा राइट आंसर वन पर्फेक्ट टाइफ और यहां पर देखे जाएं तो ट्राइको डर्मा होगा को लेट्टो ट्राइक्टम अल्टनेरिया तेन एंग्जाम्पल सेंसी आडी में दिया हुए तो यह सारे एंग्जाम्पल किसके जूप्रो मैसेटी इसके वन सिक्स्टी फॉर का करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट नेक्स्ट ग्वेस्टी फ़इनस फ्लाइट्रेब इस एन एक्जाम्पल ओफ विनस फ्लाइट्रेब किसका एक्जाम्पल है तो यह टाइप अफ इंसेक्टिवोरस प्लांट टाइप अपर परसिटिक फंजाई हेहा पर वीनस फ्लाइट रहा पिरी एक इसका वह टाइप आप एंसेक्टिवोरस प्लांट है के और यह कैसा होगा हे सनलीय कि enॉल है कि क्र्णों कि इंसेग्टी वर रशी एक्यों है कि जांपर ये जaking लो करते dépend और नाइट्रोजन की कम ऐसे देँडन की कमी को पूरा करने के लिए इसला भीट서 य Elliot वैसे ही या अक को ग्रोफ गैक तो पार्शलिए प्रोफ चाहर और डायोनिया इस नेम वर डाउनिया वीनस फ्लाइट रैप वन सिक्टी फैफ के बाद क्वेश्चन नमबर 166 देश ट्रॉबलाई और कौन सा करें विच प्रांट तो इस ट्रॉबलाई का फॉरमेशन टैड़ोफाइट्स में भी एड़ोफाइट्स में से लाइड एक्विसित अप्विसित अ है दोनों में इस ट्रॉबलाई बनते हैं और पाइनस पाइनस में मेल कौन और फीमेल कौन यह सेम प्लांट पर हैं मोन इस टाइप का प्लांट है तो करेक्ट आंसर होगा 166 का फोर्ट नेक्स्ट वेश्चन 167 एक्जाइल प्रसेंटेशन इस फाउंड इन आल दो फॉल्व और और मेरी गोल्ड इग्जांपल्स दियो हैं बेसल प्रसेंटेशन के सिंगल ओविल प्रसेंट होगा बेस अफ दो ओवरी से अराइज होता है प्रसेंटेशन के अरेंजमेंट ओव उविल्स पैटर्न ओवरेंट और इन दो ओवरी तो 167 का करेक्ट आंसर होगा थर्ड न अंटरार्चन रेड एलकी और इक इसके सिंबलर है अमाइलो पैक्टिन एक लाइकोजन इस्ट्रक्टर अमाइलो पैक्टिन एंड लाइकोजन इसके सिमिलर है यहां पर करेक्ट आंसर होगा 168 का सेकेंड next question 169 169 in psychos female cone is absent psychos में female cone absent है सही है mega sporophylls यहां पर legs है mega sporophylls compact structure नहीं बनाती है इसलिए यहां पर female cone absent है और यह compact क्यों नहीं बनाती है क्योंकि यहां पर psychos जैसे large size of ovule mega sporophylls are not associated to form female cones तो यह reason भी सही दिया हुआ है largest ovule है plant kingdom में psychos का तो assertion भी सही है reason भी सही है और reason is the correct explanation also answer होगा यहां पर fourth 169 is fourth another question 170 which is the correct matching so k for calyx c for carola यह walls present है flower में outermost is calyx unit होगा यहां पर staple carola जिसका unit होगा पैटल और यह condition है एक्टनो मार्फिक के लिए एक्टनो मार्फिक जब हम लोग इकपल पार्ट में डिवाइड कर सकें सेंटर से होते हुए अगर एक्से से सेंटर एक्से से प्लें पास हो multiple times तो इसको एक्टनो मॉर्फिक बोलते हैं यह भी सही है तो यहां पर correct matching होगी fourth all of the above 170 का answer हो गया fourth so we have covered all the questions 135 to 136 to 170 now further discussion will be carried by my fellow partner Vikram sir thank you all of you thank you so much hello बच्चों new light youtube channel पर आप सभी का सवागा थे प्यारे बच्चों और मैं पिक्रम चाकवरती आज आज आपके समख तेकर के हाजिर हुआ हूँ और इंडिया री एफेस्टी के करम में हमारा पाच्वार टेस्ट है जोगी छे जुलाई 24 को हमारे इंस्ट्यूट की तरफ से यह online offline mode दोनर पर हुआ है यह हमारे डेक्टर सर का प्रयास इंस्ट्यूट का प्रयास है कि नीट के एकजाम अगर होता है तो उसके लिए आप लोग को पहले से उसके लिए हम तैयारी के लिए आपको प्रिपेर कर सकें तो इसी करम में आज मैं आपके समख लेकर के एक स्वेकता से दो सो तक की पेपर डिसक्षन के लिए बाइलिजी सेक्षन में हाधिर हुआ हूँ और कोशन नमबर एक सो एक से लेके एक सो सतर तक की जर्णी हमाई सीन साती आलीस और साइलेंसर ने बहुत भी बहुती सांदार तरीके से आपको ये स्टन कराया है तो आईए देखते हैं कोशन नमबर एक सो एक सो एक से लिए कुछ नहीं आपको पता यूरेसिल जब आप नाइट्रोजिनस बेस की बात करते हो तो आपको पता एक होता प्यूरीन और एक होता है प्रिमिडीन और प्यूरीन तो आप सभी जानते हो प्यूरीन और दूसरा क्या था वाइट्रोजिन और थाइमीन आपको इतने मालूम है कि यह आरेने पा जाता है और यह डियने में होता है बाकी सब रेश्ट अब कामन होते हैं तो यह समझ में आगा कि भाई यह तो प्रिमिडीन है दाइस एफोर्ट अब एफोर्ट यहां ह थार्ट नहीं हो सकता जैंतो फिल करोटिन फिर यह सब के सब पिंग्मेंट होते हैं इतना तो आपको पता है यह आंसर हमारा आ गया फरस्ट आंसर कुछ नहीं ग्लाइकोजन जो होता है यह इनिमल की बॉड़ी में स्टोड होने वाला पॉली सेक्राइड है जो कि मॉनुमर है ठीक तो यह आगे आपका डी थार्ड फरस्ट आंसर अब देखे सेस्वेणिया आपको पता कि जो फैमिली आपकी बुक में है आपकी लेगुमिनेसी उसकी तीन सब फैमिली से फैवेशी सीजल पेंडी मीमो स्वाडी और फैवेशी में यह दोनों से बैनिया ट्रेफोरि के साथ से तो भाई यह फैवेशी होती है उसमें खास बात होती है जीवन कंडीजन होता है जाइगो मारफिक होता है आपको पता होना चाहिए और इंडोसिं कितना उतद्दस होता है डाडिस फोर्ट आंसर आप देखे तर फॉलमिक कुछ नहीं आपको पता था कि जब आप आप की होती है यह होती है वह थाझा काइन कहा हो गया तो तो इसमें भी एक जामबल दा लूज और देन्स और द्र फ्रकार के एक था रेगुलर और एक था रेगुलर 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 का इस्किन ने पाई जाता है यहाँ पूछा गया दाइस टीफस तो यह रहां भी थर्ट सी सकेंड डीफस फस्ट आंसर अब देखिए जब काक्रोच की आप बात करते हो तो जो इसकी आई होती है वह तो COMपाउंड होती है कब मतलब more than one lens से बना होता इसकी unit होती है Ometidia और आपको यह बताया गया था एक आख में 2000 Ometidia होती है जिसका मतलब होमेटिらया क्या है यूट आप compound आई है जाडिस एफोर्थ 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 यह गलत होगे अब फैलो मेर जो होता है एक्स्टेनल जने टेलिया है मेल काक्रोच में तो एक प्रकार काइटिनस एक Crime प्रघुम निकलता थीक है तो इस पर में टो फुल बंडल ऑफ इस से स्केंट ठीक और कोलेटियल ग्लैंड जो होता है यह bakalım थीका बनाता है और राइड दूने लेफ्ट बड़ी होती है ठीक तो बहाई यह हो गया बीदी फिस्ट सब्सक्रिट है अब देखिए आपको पता कि जो इपी थीलियम टीसू होते हैं कुछ अधर टाइप के ठीसू उसमें कुछ जंसन पाए जाते हैं और इन जंसन का अपना एक पाइटिकल काम होता है जो गैप जंसन होता वह एक सेल से दूस सेल में मौलिकुल के ट्रांसपोर्ड उफेवर करता है अब देखिए यह डाइगराम आपको पता है यह तो हमें यह पोस्टी सू का डाइगराम दिख रहा है यह प्रकार का लूज कनेक्टिव होता है ठीक इसे इस प्रेसलाइज की स्रेडी में भी कभी-कभी रख सकते हैं इसका दो काम होता है एक तो स्टोरेज और दूसरा हीट प्रोडक्शन ठीक है दोनों होता वाई तो एक प्रकार का क्या है करेक्टिव टीशू है जारिस फर्स्ट आंसर आप देखे यह डाइगराम आपके सेम रेडियस आपको दिख रहे हैं तो भाई यह तो हमारा कंज्वाइन टाइप का हो गया ठी यहीं लीफ में पाई जाता है यह बात यहां दखेगा ठीक तो कंज्वाइन प्लोज वेस्कुलर वंडल फोर्थ आंसर आप देखिए आपको महमत्त आपकी बुफ में डाइगराम बना हुआ है ठीक तो यहां पर देखिए ट्राइकों मैं से दिखा हुआ है आप देख रह होता है उसमें कुछ इस प्रकार तेया रहते हैं चैटर फैला रहता है जो सेंटर वाले होते हो बड़े-बड़े होते हैं और यह सोटे-शोटे होते स्कैटर वंडल क्रैटर स्टीप फीचर अफ मोनो का डिस्टेम तो यह रिंग वाला होगा क्या चैट डाइकों इस्टेम ऐसे बनती गई अब यहां पर टुफ टॉफ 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 बन गया तो इसका नाम था ग्लो मेरूलस और यह था बॉन कैपसूल और इसमें जगहां जगहां पर इसे चोटे चोटे यहां पर कुछ चल्स पाई आती है और यह स्लिट का निर्मार करती है अब जब यहां से आता है तो बहुत प्रेसर से आता है यहीं से इन ही पोर्स के माद्यम से नेफ्रिक फिल्ट्रेट फिल्ट्रेशन होता है ज फिर आपको मालूम है कि हैनले लूप में यह Descending और यह ascending यह Water के लिए permeable है और यह Water के लिए imp alleine है यह आपको किसी भी चीज को concentrate करना तो उससे पा Pacific निकाल दो किसी चीज रिपना तो इलेक्ट्रलाइट डाल दो उसके अंदर निकाल लो तो इसका मतलब अगर यहां पर वाटर का एक्षेंज हो रहा है तो कहीं ना कहीं यह नेफ्रिक फिल्ट्रेट को कंसंट्रेट करती है और आप जानते हैं कांट्र के लिए रिस्पांसबल होता है उसका एक पार्ड वासा रेक्टा होता है और दूसरा हिलने लूप होता तो यह वह बिल्कुल चाही है और पीसीटी में अब जाफसन होता है यह सोडियम पोडेसियुम का और सेवेंटी टुएटी पढ़ने लेक्ट्रोलाइड का वाटर का इन सब का मोट विजार्टी आप यहीं होता है तो इस चारों तीनों सभी वाई पोर्तांसर आप देखें जब आप रेस्पिरेशन की बात क सब्सक्राइब के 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 सब्सक्राइ जैंकि आपको मालूम है कि जब आप फॉस्पो फॉसरीट ऐसे इनॉल पाइर्विट बनता थे यहां से धोल्टर होता है यह आपको पता है ठीक इसका मदलब गलाइकुलिसस के एक शिप में वाटर मालِकुल रिलीज होता है ले कोशन यह पूछा कि अ Ε्यूसे मालीकुल का न हो नहीं सकते मैं इन दोनों में यह बात वाटर मालीकुल होता है आप द्यांक देखिए ग्लुकोज से ग्लुकोज सिक्स फासफिल एटीप उटलाइज हुआ और देखिए थी यहां पर एटीप रिलीज हुआ तो आंसर हमारा यह है अब देखिए कुछ नहीं आपको यह बताए गया था कि चाहें रिपर्टीव की बात करें चारों पर फालो होगा यह फिजकल होगा और आपको मालूम था कि दुनिया में इंडिया ही वह फर्स कंट्री था जिसने फैमिली प्लानिंग की स्टार्ट किया लेकिन यह था वह वह परने की दर और मैटर्नल मौल्टेलिटी रेट अगर यह दोनों बढ़े मलम मृत्ति उदर बढ़े जायर सिवासा कि पॉपुलेशन की घटेगी पॉपुलेशन ग्रोथ घटेगी डिकलाइन करेगा पॉपुलेशन और अगर इन दोनों में घटोती ले आया जाए मैटर्न को पता है घटो जो जो कि इंटरिवाज कासे होता है यह सेंटेंस यह दूसरा वाला ला ही गलसते से करें अब देखsuite है मालूँन की बात करते हो इसकीिए कह कौन, प्रोफेज हो, अब इस इतने होते अब इस प्रोफेज को आगे अरह हम इलाबरेड करके देखें तो इस प्रोफेज में भी पांच सब इस्टे लेफ्टोटिन जाइगोटिन पैकितिन डीप्रोटिन डाइकानेसिस यह सही यह वाई ठीक है यह फस्ट अंसर अगर हम POND Ecosystem को ऐजे बनाते है Uo Plant इसे कौन फिट करेगा Jew Plant A tight और इसे कौन किपने क्यर सिस्टम पे इसके भिहाव पर एक生 तेडिंग हैविट के हसाफ से इसको नाम दियागा विजार से प्रोडूसर हमें आख ट्राफिक कि लेवल पर स्प्राइब जो फ्लेंकर त्वर यह हो गई ती त्वर ठीक कि अपने अन्भॉज यूमन हैं हम कुछ भी हम सरवहरी और तिमांसारी साकाहरी हैं हम मचली खा रहे हैं एक हम बक्री भक्रा भीखा रहे हैं चिकन मी खा रहें ठीक अभी लेकिन हम कभी भी प्रडूसर नहीं हो सकते हैं ठीक तो यह हो गया और आपकी बुक में यह कहा गया है कि भाइसाब जब इस पैरो ने कोई सीड खाया ठीक तब तो सीड तो हो गया टीवन ट्राफिक लेवल ती यह टीटू पर आ गई और जब कोई इंसेक्ट खाएगी तो इ थी ट्राफिक लेवल पर इन बातों से यह महम चलता है कि अगरा मशली को देखिए तो एक स्थी ट्राफिक लेवल पर एक ही को सिस्टम में पॉंड इको सिस्टम को एज ऑब्जर्वेशन अंडर कंसिडर कर रहा हूं यह पॉंड एक फूड चेन की बात करेंगे तो यह लेवल बॉलउफीन अश्षचा है और इस पैरो आपकी बुक नहीं पताया कि सीड भी खा सकती है और मुसली जीन में चेंज जीन चेंज होगा तभी नया करेक्टर आएगा तो इस बात पर दो-तीन सांटिस्टों ने अपने अलग-अलग मत रख के सब्सक्राइब कर दोनों सब्सक्राइब आपको मालूम है कि यूमन हेल्थ के चैप्टर में आपने पढ़ा था कि बहुत सैसे लिंफाइट टीसू होते हैं जो आप प्रकार का यह यह नहीं है आप देख लो प्रोर का यह इक आशे समतले में उसके यह जियान है तो इस से बोलते हैं यह उक् containers हो सकता है यह प्लानेटीन में लिया हो सकता है यह एक प्रकार के जीव है ठीक और आपको पता है एस इस्टेड रेपोड़क्टिव टेक्नोलोजी जैसे सपोजेड मेल और फीमेल हुमन है इस टेकनोलोजी का साहरा लिया जाता है या बच्चा पैदा करने के लिए ठीक तो इसका मतलब यह एक प्रकार की टेकनोलोजी है यह भी जीव नहीं है तो कोशन पुछा गया विशी नहीं तो ए और डी यह नहीं है भाई आंसर थर्ड तो कोश्चन नमबर 186 का आंसर थर्ड आप देखें इन जीव प्लाइंड दा फर्स सी ओ टू फ्रिक्शन प्रोडक्ट फॉर्म डेज कहते हैं कि सी फोर और सी थ्री जो आप देख रहे हो यह इस बात पर है कि जो सी ओ टू का फ्रिक्शन हुआ तो कितने नमबर वाले कंपॉंड वाले कार्बन एटम के संख्या बने मलब जो कंपॉंड बना फर्स इस्टेवल प्रोड़क्ट उसमें कितना कार्बन एटम है आपको यह मालूम था कि जब आर्यू वीपी सी ओ टू से जुड़ता है तो यह बनता है यह तो मीजो फिल में यह रिक्शन होती है कहां होती है मीजो फिल में तो कहते हैं जेलो फिल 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 चेल और इसके हर फिक्शेशन पर तू ए टीपी का एक्सपेंडिचर होता है अब आपको पता था कि जुब नाइन बन्स पूरे होते एक प्रकार का फीटल एजेक्शन रिफ्लेक्स आता है और यह यह रिफ्लेक्स आता कहां से यह पलेसंटा से भी आत प्राइमरी उसाइट से और प्राइमरी उसाइट में जब फर्स्ट मियोंसिस होगा तो आपका बनेगा फर्स्ट पोलर वाड़ी जब बन जाएगा साइट बनेगा और सेकेंडरी उसाइट में जब मियोंसिस होगा सेट तो बनेगा टे का मतलब वाड़ी कहां बना है उसे इसमें अब देखें जब होता है नॉर्मल में गैविट कहा तो पहला स्ट्रक्च्चर तो आपका जाएगोटी बन गया और जाएगोट से सुरू होती इसके बाद बनता है यह मारुला और मारुला के बाद बनता है ब्लास्टोसिक और यह यूट्राइन की वाल से अगर आप बात करें तो एक प्रकार के होते हैं मेंडेलियंग डिस ओडर और एक प्रकार एक प्रकार नंबर होता है घहर में सकता है और सकता है आप और यह दो गटेगा यह से ट्राइसोमी ट्रासोमी मोनोसोमी ठीक एनुफॉइडिक एक्जामपल और ट्रिप्लॉइड पॉलिफॉइड पेंटाफॉइड यह पॉलिफॉइड के एक्जामपल आप सिंगिन जीन में इन्टरेशन से इसे माली जागे ब्लड क्लॉटिंग की रिस्पॉस हीमोफिल्य हो जाएगा हीमोगलोविन की चेन डिस्टर बहुत सिंगल नहीं सब्सक्राइब यह मेंडेलियन डिसॉडर है यह संटेंज गलत है पहला सब्सक्राइब दूसरा गलत है जड़िस सेकेंड ऑफ्सक्राइब अब देखिए इंदा गिवे अब देखो डिपलो ब्लास्टिक हम बात करें तो भाई इसके एक्जामपल कहां शुरू होंगे सीलन्ट रेटा टीनो फोरा इन्हीं के दो फाइलम के मेंबर हम देखेंगे ठीक और चुप क्योंकि कि प्लैटी हेलमेंथीज इनसे लेकर के हैं तो भाई हाइडरा हो गया एडंसिया हो गया मिंड्रीना हो गया और यहां से टीनो फ्लैना हो गया फाइसलिया हो गया दो तीन पांच यह आगया अंसर थर्ड आपको पता टीनिया हो गया ट्रेपलैटीलमेंथीज काकोश आर्सो बोड़ा और सीफिया मोलस का यह नहीं ठीक एक्जो नीम यह प्रोटीन के बनी होता है चाहिए आपका बीच में से हब करके होता है ठीक है और यह कैसा होता यह भी अब देखो आपको मालूम है कि सपोसर यह आपका गन्ना है ठीक आपको पता है गन्ना यतना बड़ा या मोटा होगा उससे इल्ड सुगरकेन की उतनी बढ़ेगी ठीक तो मैं कहारा हूं अगर मैंने इसको लंबा कर दिया बाइदे हार्मोन जिब्रैलिन जिवें डालके आपने इसकी इसकी बॉल्टिंग करा दी इंटर नोट को इलांगेड कर दिया बॉल्टिंग तो इससे पैदावार बढ़ गई इसका मतलब आपकी बुक में डिटा गया है कि 20 टन पर एकर आपकी यह पैदावार पढ़ जाती क इससया व्यवाज से जब्रिटंड की वायसे फैर रडड आंसर यह आपके लायन थी हो अब देखे इस पूंबावियाये की लंबाई देंग है लंबाई पो क्यों कि जब कुछ नहीं दिया जाता है तो हम भी डिन ने ही सपोच करते हैं ठीक तो कुछ नहीं लंबाई दी गई है 5.1 मीटर हमेशा में केस में चलेंगे 3.4 एंगे स्टॉम माइनस का 10 इसको ऐसे करेंगे तो अब लेटा सपोच को जड़ा उलट देते हैं हम कहरें हमें बेस्पेर दे दिया जाए है ठीक हमें दिया गया एक एक मलब 1.5 दस रखाट दस बेस्पेर आपको दिये जा रहे हैं तो बताएए इस बेस्पेर वाले डिन ने कितनी लंबाई होई कुछ नहीं और जब लंबाई लेंथ पूछा जाए लेंथ ओफ डिने सैंपल ठीक तो आप क्या करेंगे गिवन बेस्पेर जो आपको बेस्पेर दिया गया है उसमें मल्टिप्लाइड वाई 3.4 इंग स्ट्रॉम कुछ नहीं जर 1.5 इंटु 10 और 3.4 इंटु माइनस के 10 माइनस के 10 प्लस 10 से कैंसिल आउट होगा और पंद्रा चोको साथ और पंद्रा तिया पैसालिस छे क्यावन दो जीरो लगाएंगे 5.1 यह मीटर आ जाएगा इससे आपने क्या सिखा जब आपको लेंथ देंगे बेस्पेर पूछेंगे तो 3.4 इंग से आप होते हैं मतलब जहां पर काम महत्पूर्ण कारे हो रहा को पता हैं अग्रेजिस अगयाय काम करते हैं जहां उनके सरीर में air के साथ कुछ पॉर्टिक वगडा विंटरर करता हूं जहां सीमें जा wanna हो मारे प्मोरी और लीपिय से को फाइब्रोसिस बोलते है यह सही है तो यह ओ आई डी है उपको पेस्टर एस्पाइट रिस आडर है फोर्त आंसर अब देखें यहां पर यह एडेनल ग्लैंड लिखा अब देखिए सपोस्ट एक होता एडेनल ग्लैंड ठीक एडेनल ग्लैंड इसके दो है भाई रिजन एक है कार्टेक्स और एक है मेड्ला ठीक इन दोनों से अपने हर्मोन निकलते हैं कोशन के लिए कि पूछा जाएगा तो इससे संबंदित को गलत हो जाएगा अगर कोशन के लिए पूछा जाएगा तो इसका मतलब हम दोनों को लेंगे उनके फंक्सन को समझेंगे आये देख देटेह आपको मालूम है की जो इससे निकलने वाला हर्वोन जिससे आप एक्टिवेट करते मतलब आते हैं तो वह यह बिलकुल सही है करता है और आपको पता है क्यों कार्टेक्स में क्वार्टिकॉलेटा थे इसका फंक्शन वही रहता है सब्सक्राइब करता है तो आप से पाल आपको पता है कि जब आपको स्टोक वाल्यूम निकालनी हो अग्यों तो क्या करेंगे टोटल कार्डियork और पूट ठीक हाट व्यूट इन Dann में हाट वीति इन वन मिनट ठीक इतना पता है आपको पता कि नॉर्मल डिकाट नहáticas है 5000 और कितना बीट करता है कि इसको राउंड आफ करेंगे तो यह सतर आजाएगा ठीक आब यह बोल रहें कि कार्डियक आउट्पुट को बढ़ा करके हमने 7.2 लिटर कर दिया है तो 7.2 लिटर का मतलब मल्टिप्लाइड बाई 1000 और यह करने कि हर्ड पीट परसल नॉर्मली इतना पहले था बहातर तो जब आब इसको बहातर सो बटा बहातर करूंगे यह सो एमिल बढ़ जाएगा इसका मतलब आप कार्डियक आउट्पुट बढ़ा होगे तो यह अपने आप बढ़ जाएगा अ हम इसे बढ़ा दे रहें और यह अपने आप वालुम बढ़ जाएगा और यह तो आपकी बुक के लाने की सेंट्रियो और जो जीवन एस जीटू फेज होते हैं इन सब में अपना एक पाइट को रोल होता है इसमें डियने संसेंट्रियो का डूप्लिकेशन इसमें एम सब्सक्रियों का डूप्लिकेशन से केड़ और देखिए अब कुछ नहीं आपको मालूम है कि जब आप इसकल की बात करते हो इसकल तो इसकल में एक होता क्रेंशल भून ठीक और एक होता फेसियल वोन इसमें होते हैं आठ और इसमें देखिए फ्रेंटल सिंगल होता है पर यहां पर इसकल लिखा हुआ तो यह गलत है और यह तो एटलस होता है यह गलत और आपको पता है कि कहानिया आप जानते हैं इसमें कोई सक नहीं यह होता है टू यह फलोटिंग यह यह होता है यह इलेवन ट्वल्व ठीक तो कहते हैं कि नाइन टेन पेर टू इस नहीं नव दस तो फालस में जाएगा यह गलत है यह तीनों गलत है आप से करड़ पूछा गया ओल आप दावर फोर्थ आंसर अब देखे आपको बताए गया था पाइडाश्टी में कि पिछले पांच सालों में और सताइच सालों बहुत सारी स्प्रीज अनिमल की फ्लांट की विलुप्त होई जिन में से एनिमल के बारे में कुछ जानकारियां दी गई हैं कि यह डोडो मॉइसस से विलुप्त होई थी रुप्त होई और थाइलासीन औश्टेलिया से विलुप्त होए और क्वाग ह greasyka इस्पाटिये का आस्नि यह कंट्री हैं जहां से चीजे को बताय गया इसके अलावा तीन सबस्पी टाइगर केते बली जवान कैस्पिन वही बिल्फ हुए ठीक तो आई देखिए डोडो मौरिसस का ए सेकेंड थायला सीनस्टे लिया भी फोर्थ और शीलर सीकाओ रसिया हाँ स्टीलर सीकाओ डाडिस सीफस्ट और क्वागा अफ्रीका डाडिस धी थर्ड यह रांसर थर्ड ठीक अब देखिए हो सदेखिए आज हमी से गलत हुआ है इसलिए बी केरफुल इस तरह कोशन को जो मैचिंग के आते हो सकता बहुत ही क्लोज आंसर दी है फिर से देख ले सी थर्ड ठीक सी फर्स्ट और उसके वागा अफ्रीका डाडिस धी थर्ड यह होगा सिकेंड थर्ड आंसर तो दोसों का थर्ड आंसर बच्चों तो बच्चों यह रिए फेस्टी का टेस्ट इसलिए कराय जा रहा है ताकि हो सकता हो एक दिन में परसितियां आपके सामने आ सब्किन करें नहीं कहा थे अगर टो ठीक नहीं होगा तो गयाए क्या किया जा किंति कियी तो थैंक यु वचिंग था वीडियो फायदी वीर